Hello and welcome to D N A editors table. आज हम बात करने वाले हैं सातवें चरण की एक हॉट सीट जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में बनी हुई है, वो है mandi lok Sabha seat, जो कि हिमाचल प्रदेश में आती है। और mandi lok Sabha seat से जो है इस बार queen वर्सेस king की लड़ाई होने वाली है, यानी कि बॉलीवुड की queen कही जाने वाली kangana ranaut को टिकट मिला है bjp से, और राज परिवार से आने वाले, जिन्हें पहले प्रिंस कहा जाता था, अब वो king की भूमिका में आने वाले हैं, vikramaditya singh को वहाँ से congress ने टिकट दिया है। अब ये लड़ाई कितनी दिलचस्प होगी और क्या kangana mandi से जीत पाएंगी, इस पर हम आज चर्चा करेंगे। और इस चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डीएनए के एडिटर तनवीर आजम जी। तो तनवीर जी, आपको क्या लगता है कि kangana mandi से चुनाव जीत पाएंगी?
देखिए, हम चुनाव की चर्चा करें उससे पहले मैं mandi के बारे में थोड़ा अपने दर्शकों को बता दूं। mandi को छोटा काशी भी कहते हैं और ये mandi जो नाम पड़ा है वो एक बहुत बड़े ऋषि मुनि थे मांडव्या, उनके नाम पे mandi का नाम पड़ा है।
जी। जी।
हिमाचल प्रदेश के अंदर चार कॉन्स्टिट्यूंसी हैं, शिमला, हमीरपुर, mandi और कांगड़ा।
जी।
सबसे बड़ी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है एरिया वाइज और वोटर वाइज वो है mandi.
जी।
mandi का कुछ हिस्सा आप समझ लीजिए चाइना तक टच कर जाता है।
जी।
तो अब रह गई बात जो आपका सवाल है कि क्या kangana mandi से जीत पाएंगी। देखिए, mandi जो है वो पहले congress का गढ़ था और जो वीरभद्र सिंह जो हिमाचल के सी एम रहे छः बार और जो congress के बहुत कद्दावर लीडर थे, वो खुद भी यहाँ से एम पी भी रहे थे वो, और फिर बाद में जब वो चीफ मिनिस्टर बने वो शिमला में जाके रहने लगे, तो वहाँ फिर उन्होंने ये पद छोड़ दी, फिर congress ने जीती, फिर पिछले कुछ election से, तीन चार election से bjp इसको जीतती आ रही है।
जी। जी। जी।
दो हज़ार उन्नीस में bjp के कैंडिडेट ने इस सीट को चार लाख प्लस वोटों से जीता था।
जी।
उसके बाद उनका देहांत जब हुआ तो वीरभद्र सिंह की वाइफ pratibha singh ने इस जगह से चुनाव लड़ा और वो सात हज़ार वोटों से जीत गई।
जी जी।
अब जो ये चुनाव इस बार जो हो रहा है, जो kangana ranaut और pratibha singh के पुत्र या वीरभद्र सिंह के पुत्र vikramaditya, ये बहुत इंटरेस्टिंग चुनाव है। vikramaditya जो है वो पुराने, मतलब एक मंझे हुए पॉलिटिशियन आप कह सकते हैं, और हिमाचल सरकार में अभी वो कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं। तो वहाँ की जो जनता की जो एक वो है कि हम kangana को क्यों वोट दें, वो तो बाहरी है, हालांकि वो mandi की है लेकिन वो उसको बाहरी इसलिए कह रहे हैं कि उनका मतलब वहाँ पे ग्राउंड पे कोई एक्सपीरियंस नहीं है। वो तो एक एक्ट्रेस है, बॉम्बे में रहती थी और फेमस है, बहुत फेमस है नो डाउट, उनको ले आए तो वो थोड़ा सा कुछ लोग उनसे नाराज़ हैं, मतलब bjp से नाराज़ हैं कि मतलब उन्होंने कैंडिडेट ढंग का नहीं दिया। जो चीज़ें vikramaditya के हक में जा रही हैं वो ये जा रही हैं कि भाई राजा साहब के पुत्र हैं, खुद राजा साहब, तो एक सिंपैथी फैक्टर है। प्लस वो क्योंकि एक पॉलिटिशियन है, उनको पता है कि कैसे हमें लोगों को अपनी तरफ लाना है।
जी।
mandi में अगर kangana ranaut जीतती है तो सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी की वजह से जीतेंगी और उनका अपना कोई ये नहीं है कि उसकी वजह से जीतेंगी। और मोदी अभी दो तीन दिन पहले वहाँ पे रैली भी करके आए थे kangana के फेवर में। mandi को अगर आप ऐसे देखेंगे तो समझिए दो हिस्सों में बटा, अपर mandi और लोअर mandi. अपर mandi जो है वो congress का गढ़ समझ सकते हैं आप, लोअर mandi में bjp की अच्छी पकड़ है।
और जब vikramaditya अपना पर्चा भरने गए थे तब भी अपर mandi से ज़्यादातर लोग अपर mandi के ही थे। बट vikramaditya जिस तरीके से kangana को घेर रहे हैं, उनकी राजनीतिक समझ पे, उनके अलग अलग बयानों पे, और उनका ये है कि वो बाहर ही हैं और वो जीत जीत के भी यहाँ नहीं रहेंगी और हारेंगी तब तो यहाँ बिल्कुल ही नहीं रहेंगी। तो इस तरह की चीज़ें धीरे धीरे लोगों में ये हो रही हैं। जो चीज़ congress के पहले हम ये बात करेंगे कि जो चीज़ congress के हक में जा रही है, अग्निवीर स्कीम जो है उसकी वजह से वहाँ पे मतलब क्योंकि हिमाचल वगैरह में हमें पता है कि लोग मतलब आर्मी में बहुत जाना चाहते हैं, अग्निवीर स्कीम को लेके थोड़ी नाराज़गी है लोगों में, डेवलपमेंट को लेके थोड़ी नाराज़गी है। भाई तीन चार बार से bjp का एमपी है थे, फिर भी वो बहुत ज़्यादा वहाँ पर डेवलपमेंट नहीं कर सके। तो ये है जो चीज़ kangana के फेवर में जा रही है वो ऑफ कोर्स वो मोदी की जो राशन स्कीम है वो है, और जो वो किसान सम्मान निधि में जो पाँच सौ रुपये महीने के जो मिलते हैं किसानों को वो है। तो ये kangana के हक में है और प्लस kangana के साथ नरेंद्र मोदी का नाम है। बट ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो भी जीते, चाहे kangana ranaut जीते चाहे vikramaditya singh जीते, मार्जिन जो है वो लाखों में नहीं आएगा, हज़ारों में हज़ारों में ही जीतेंगे। बहुत ही टाइट मामला है। और ऐसे जब इस तरीके की जब मतलब चुनाव होते हैं जो इतने टाइट कॉन्टेस्ट होते हैं, आप दस हज़ार लोगों से भी बात कर लो ग्राउंड पे, आपको एक क्लियर पिक्चर नहीं मिलेगा। आप पंद्रह हज़ार से बात कर लो, जब अगर वोटर ही सात लाख आठ लाख है तो आप दस हज़ार पंद्रह हज़ार से कैसे, मतलब जब हम लोग बात करने जाते हैं तो बहुत सारे तो कार्यकर्ता ही हम लोगों से बात करते हैं, जो कि मतलब उनकी बातों से और जिस तरीके की बातें वो करते हैं, आम आदमी बहुत कम ही माइक पे आता है और बहुत इस तरीके से नहीं बोलता है।
बिल्कुल,
प्लस इस चुनाव में तो हम लोग ये भी देखें कि लोग बोलना ही नहीं चाह रहे, उनको बस है ठीक है कोई बात नहीं। तो ये mandi की जो मतलब पूरी जो डेमोग्राफी है और जो मतलब जो पॉपुलेशन का वो है, दोनों पार्टियों के फेवर में है। मेहनत अगर vikramaditya काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, kangana भी अपने तौर पे लगी हैं, लेकिन हाँ उनको वही राजनीति जो उनकी मतलब कमज़ोर है जो वो अब वो है कि भाई bjp में अस्सी परसेंट एम पी तो नरेंद्र मोदी की वजह से ही है। ये तो मैं बार बार इस बात को ठोक के कहता हूँ और वो शायद bjp के एमपीज भी जानते हैं कि मोदी के नाम का ही वो चुनाव जीत रहे हैं, तो शायद kangana भी उसमें ही जीत जाए।
लेकिन kangana के जो बयान आ रहे हैं, इतने अटपटे से बयान दे देती हैं, कभी कहती हैं कि दो हज़ार चौदह के बाद आज़ादी मिली, कभी कहती हैं कि हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो भगवान का रूप हैं, तो क्या ये सारे बयान जनता को उनसे थोड़ा सा दूर कर देंगे?
देखिए जो ये मतलब मैंने आपको बोला जैसे छोटा काशी है, वहाँ पे धार्मिक बहुत ये है, तो और जिस तरीके से vikramaditya उनके सारे बयानों को लाला के लोगों के सामने रख रहे हैं, मुझे लगता है ये kangana को नुकसान तो करेंगे और उनको मतलब थोड़ा सा मतलब अपने इस पे संयम रखना चाहिए, नहीं तो ये शायद ऐसा ना हो कि भाई जून चार को नतीजे बिल्कुल इतर आ जाएं, क्योंकि अगर mandi अगर अगर mandi से bjp हारती है तो bjp के लिए बड़ा झटका होगा। देखिए उपचुनाव में pratibha जीत गई, वो तो उस कुछ महीनों पहले वीरभद्र की डेथ हुई थी, वो एक सिंपैथी फैक्टर था।
जी।
लेकिन आप सोचिए कोई पार्टी चार लाख वोट से वहाँ जीती है और वो पाँच साल बाद वहाँ से चुनाव हार जाती है, तो ये तो मतलब वही होगा कि मतलब आपने कैंडिडेट ही सही नहीं दिया। और वो जो बहुत सारे लोग वहाँ कह रहे हैं कि bjp ने कैंडिडेट सही नहीं दिया, वही बात सच होती हुई दिखेगी मुझे।
जी, तो जैसा कि हमने जाना कि mandi पर kangana के लिए जीत हासिल करना काफ़ी कांटे की टक्कर के बराबर है और अगर वहां से वो हार जाती हैं तो bjp के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक रहेगा। आपको क्या लगता है kangana और vikramaditya में mandi में कौन आसानी से जीत हासिल करेगा? आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जुड़े रहें डीएनए के साथ।